तो गाइज आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ बीजे माई की अनलिमिटेड हेल्थ ट्रिक जिसका यूज करके आप जोन के बाहर रहकर भी सर्वाइव कर सकते हो और इससे आप जीरो किल में चिकन डिनर या फिर टॉप टू में तो काफी आसानी से आ जाओग तो बस वीडियो को एंड तक देखते रहो और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना साथ ही साथ बैल आइकन को जरूर से दबा देना तो चलिए अब वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं तो सबसे पहला काम आपको ये करना है कि जो सेटिंग के अंदर हीलिंग प्रॉम्ट है इसको बंद कर दो और फिर आपको अपना गेम स्टार्ट करना है और भाई आपको जल्दी से जल्दी जो सेवन ड्राइगन बॉल है उसको कलेक्ट कर लेना है मतलब बस उतरो और भाई जो seven dragon ball उसको collect करो और उसी के साथ साथ जितनी भी आपको first ed kit या फिर made kit या फिर ये जो sanjubin है ये मिलती है तो भाई इनको जितना ज्यादा हो सके उठाते रहो और जो seven dragon ball है उसको collect कर लो और जैसे ही seven dragon ball collect हो जाती है तो फिर ये जो summoning shendro malter location है जहां से आप dragon को बुलाते हो तो इस location पर आपको वहाँ पर जाना है जहां पर ये वाले location blue zone के बाहर रहे मतलब जो भी location zone के बाहर रहती है आपको उसे वाली location पर चले आना है और फिर आपको यहां पर बस अपने dragon ball को place करना है और यह जो fast healing वाली wish है आपको इसको select कर लेना है अब देखो अगर आप john के बाहर आकर इसको बुलाते हो तो ये जो fast healing वाली wish है आपके show हो जाएगी मतलब ज्यादा तर आपके यहां पर मिल जाएगी तो आप इसको यहां पर select कर लेना और इसको select करने के बाद आपको फटा-फट loot के लिए भागना है और जितनी भी आपको first ed kit, made kit या फिर ये जो sanju bean इनको उठाते रहो और आपको इनको तब तक उठाते रहना है जब तक ये जो john है इतना छोटा नहीं हो जाता हो और फिर जैसे ही john इतना छोटा हो जाए और ये जो blue john है ये चलने लग जाए मतलब इसका timer यहाँ पर चलने लग जाए तो फिर आपको लूटना बंद कर देना है और भाई आपको क्या करना है कि जो आपके पास bandage या फिर drink वगेर है उनको फटाफट यूज करो और बाकी की जो bandage और drink या फिर pen killer है उनको आप गिरा दो और आपको सिर्फ आपके पास रखनी है first ed kit, med kit और sanjubin और उसके बाद क्या करना है कि जो sanjubin है उसको आपको यूज करना है तो इसी तरीके से आपको जो sari की सारी sanjubin है आपको उनको यूज कर लेना है और फिर जो made kit है उनको कैसे यूज करना है तो भाई जो आपकी health है वो मतलब लगबग 70 के करीब रहे तो आपको तब इसे use कर लेना है और फिर दोबारा से health हितनी हो, दोबारा से use करो इसी तरीके से आपको ये जो made kit आपको इनका use करना है और जो first aid kit है उनका क्या करना है कि जब आपकी health 50% हो जाए, मतलब आदी health हो जाए, तब आप इन first aid kit को use करो बस आपको इस तरीके से लगातार use करते जाना है, यूज करते जाना है और भाई, आप काफी आसानी से top 2 में आ जाओगे अब देखो, यहाँ पर मेरे पास थोड़ी first aid kit वगेरा कम थी मैं ज्यादा उठा नहीं पाया था, तो इसलिए क्या है, कि मैं top 3 में आया हूँ लेकिन अगर आपके साथ आपका teamate रहता है, तो आप उससे ले सकते हो और अगर आप या सनाया जैसी जगह पर जाते हो, तो वहाँ पर आपको काफी ज्यादा loot मिल जाएगी वहाँ से आप काफी बढ़िया loot कर सकते हो, तो यह जो trick है, आपको अपनी rank push के लिए बहुत ही ज्यादा काम आएगी तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही था मैं चलता हूँ, मिलता हूँ आपसे next वीडियो में, तब तक के लिए, bye bye